दोस्तों नमस्कार, आज दो मई है और इंडियन एक्सप्रेस में जो BPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल्स हैं उनको हम लोग कवर करेंगे और कुछ अलग-अलग NEWSPAPER से भी एक दो आर्टिकल हैं जिनको हम लोग देखेंगे जो हमारे BPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए रिलेवेंट रहने वाले हैं। ठीक है, तो पहला जो न्यूज़ है वो ये है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने जो नया डेटा रिलीज़ किया है उसके हिसाब से पहली बार हमारे यहाँ जीएसटी कलेक्शन दो लाख करोड़ के बेंचमार्क को पार कर गया। और अगर पिछले हाईएस्ट की बात करें तो इसी अप्रैल के महीने में पिछले साल ये एक लाख सतासी हज़ार करोड़ का रहा था। और अगर इसके ग्रोथ की बात करें, राइज की बात करें तो ये ट्वेल्व पॉइंट फोर परसेंट के आसपास से ये इंक्रीज़ कर गया है। ठीक है, और इस तरह के रिजल्ट के लिए बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कह रहे हैं। जो इसमें ये कहा जा रहा है कि ये अप्रैल का महीना है और इसमें फसल की कटाई का सीज़न है, बहुत सारी शादी वगैरह भी हो रही हैं और अप्रैल में छुट्टियों में लोग सैर सपाटे पे निकले तो हॉस्पिटैलिटी पे भी खर्चा बढ़ा, आईपीएल भी चल रहा है, इलेक्शन भी चल रहा है। ये सारा मिला जुला जो फैक्टर है उसके हिसाब से इस तरह से ज़बरदस्त कलेक्शन हुआ है जीएसटी का। ठीक है, और इसमें कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ऑडिट बहुत और इन्वेस्टिगेशन जो सेंट्रल और जीएसटी अथॉरिटीज़ के द्वारा चलाया जा रहा था उसके लिए भी ये कलेक्शन हुआ है। और जो कुछ इकोनॉमिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि इस तरह का परफॉर्मेंस ये दिखाता है कि अब इसमें कहीं से भी कोई शक करने की बात नहीं है कि हमारा जीडीपी ग्रोथ जो है वो साढ़े सात परसेंट से ज़्यादा रहने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एक ये फ़ोटो है जिसमें कि आप महामहिम को रामलला के दर्शन करते हुए देख सकते हैं। ये अपने आप में बहुत ज़्यादा मैसेज ये दे रहा है। पहली बात तो ये कि आपको ध्यान होगा जब उद्घाटन समारोह था उसमें महामहिम को नहीं बुलाया गया था और इसके भी बहुत लोगों ने बहुत सारे मतलब निकाले। तो एक अभी इलेक्शन का टाइम है तो अभी छोटी-छोटी बातें भी बड़ी हो जाती हैं। तो कुछ लोगों के द्वारा कहा गया इनके कि ये एक पार्टिकुलर कास्ट से बिलोंग करती हैं इसलिए उनको वहाँ नहीं बुलाया गया था। तो ये मैसेज अपने आप में उन सब लोगों को भी जवाब है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कल तो दिल्ली में अलग ही माहौल था, बहुत सारे लोग परेशान हो रहे थे और होना भी चाहिए, बात ही इस तरह की थी। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। सारा कुछ अभी इलेक्शन के रंग में रंगा हुआ है तो ज़्यादातर न्यूज़ उसी उधर ही हैं, तो फिर भी हाँ, एक ये न्यूज़ है डीआरडीओ का। नेवी ने अभी उड़ीसा कोस्ट पे एपीजे अब्दुल कलाम जो आइलैंड है वहाँ से next generation torpedo release system, जिसको कि नाम दिया गया है स्मार्ट, उसको सक्सेसफुली टेस्ट फायर कर लिया उसका। और ये एक तरह से हमारे जो नेवी की जो एंटी सबमरीन वारफेयर कैपेबिलिटी है उसको ये बढ़ाएगा, ठीक है। और अगर स्मार्ट की बात करें तो उसका फुल फॉर्म है supersonic missile assisted release of torpedo, smart, ठीक। और अगर इसकी बात करें तो ये एक कम पेलोड वाली वो टेक्नोलॉजी है जिसमें कि एक हल्का टॉर्पीडो लगाया जाता है और वो टॉर्पीडो फिर पेलोड की तरह काम करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, गोवा में सैकड़ों साल पुरानी एक कार्विंग मिली है जिसमें कि एक इंसान को दिखाया गया है, दाढ़ी वाले इंसान को दिखाया गया है जिसमें कि वो कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजा रहे हैं और उनके पैर के पास एक एनिमल है। और इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये सैकड़ों साल पुराना होगा और ये बना हुआ है या तो ग्रेनाइट और सैंडस्टोन का, ठीक है। और ये कहा जा रहा है कि अगर इसके अप्रोक्सीमेट डेट की बात करें तो जब पोर्टुगीज रूल था गोवा पे उस समय की ये हो सकती है, ठीक है। और ये किसी मिशनरी से जुड़े हुए हो सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। और जैसा हमने देखा था पिछले हफ्ते भी, वो जो शरणार्थियों को रवांडा भेजने वाली जो सिस्टम थी यूके ने स्टार्ट करी है और अब बहुत जल्दी पहला जो इनका एक तरह से ग्रुप है उसको भेजने वाले हैं। और इसके लिए सुनक ने टारगेट रखा है कि जुलाई में इस तरह की जो फर्स्ट फ्लाइट होगी जिसमें जो माइग्रेंट्स है उनको वहाँ पे रवांडा भेजा जाएगा, ठीक है। और ये बहुत विवादों में घिरी रही है, बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन के भी इसमें बातें हो रही हैं। तो देखते हैं आगे क्या कोर्स रहता है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, एक न्यूज़ है ये चाइना से रिलेटेड। इसमें कहा गया है कि चाइना अपना जो लूनर प्रोब है चैंग सिक्स उसको इसी वीक में वो लॉन्च करने वाले हैं। और जो काम ये करेगा कि जो सुदूर हिस्से हैं चांद के उनसे जाके ये सैंपल कलेक्ट करेगा। और ऐसा करने वाला ये अपने आप में ये पहला मिशन होगा, एकदम यूनिक मिशन होगा। तो ये लॉन्च करने वाला है चाइना इसी वीक, जिसका नाम होगा चैंग सिक्स, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
इससे रिलेटेड एक न्यूज़ हम लोग आगे देखेंगे कि अभी इंडिया आने वाले थे और अचानक से चाइना पहुंच गए, तो क्या था इसका रीज़न, उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। ठीक है, एक ये आर्टिकल देखते हैं, इसमें थोड़ा सा कुछ पॉइंट है जिससे हम लोग, जिसको हम लोग पिकअप कर सकते हैं। एक वर्ड इसमें बताया गया है बैलेंस्ड फर्टिलाइजेशन, जिसका मतलब ये है कि जो किसान हैं उनको ज़्यादा डीएपी, एमओपी और यूरिया इनके बहुत ज़्यादा यूज़ करने के लिए ना कहा जाए और उनको उनसे बचाया जाए। तो और इसमें ये कहा गया है कि अब नई सरकार जो आएगी उनको इस चीज़ को टैकल करना एक उनके लिए बड़ी चुनौती होगी, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में डाटा जो रिलीज़ हुआ था उसके हिसाब से ये पता चला है कि यूरिया का कंजम्पशन है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, तो अब सरकार, आपको ध्यान होगा पिछले साल, अच्छा बात करें अगर फर्टिलाइज़र की तो उसमें आप देखेंगे जो प्लांट के ग्रोथ के लिए और जो यील्ड है, प्रोडक्शन है, उसके लिए न्यूट्रिएंट्स होते हैं। और बैलेंस फर्टिलाइजेशन का मतलब ये हुआ कि जो प्राइमरी और सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स है और जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वो सारे उनको एक एग्जैक्ट प्रोपोर्शन में दिया जाए, मतलब कि क्रॉप और जो सॉइल है उसकी क्या रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से वो बैलेंस्ड वे में दिया जाए। तो प्राइमरी की बात करें तो उसमें आता है कौन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सारे चीज़ आते हैं। सेकेंडरी की बात करें तो उसमें सल्फर आता है, कैल्शियम आता है, मैग्नीशियम आता है। और माइक्रो न्यूट्रिएंट की बात करें तो iron, zinc, copper, manganese, boron, molybdenum और भी आते हैं जो दिए जाते हैं फर्टिलाइजर्स के, फर्टिलाइज़र के थ्रू। और उनका पर्पस होता है कि जो सॉइल का क्या कैसी वो टाइप है सॉइल की और उसमें कौन से क्रॉप हो सकते हैं और क्रॉप की क्या रिक्वायरमेंट हो सकती है, उनके हिसाब से इसको डिज़ाइन किया जाता है। और अप्रैल 2010 में आपको याद होगा कि यूपीए गवर्नमेंट एक लेकर आई थी न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम, जिसमें ये कहा गया था पर केजी केजी सब्सिडी फिक्स कर दिया गया था। ये जो एन, पी, के और एस कैटेगरी के जो फर्टिलाइज़र हैं उनके लिए कर दिया गया था। ठीक है, और उनका ये पर्पस था कि यूरिया के जो बहुत ज़्यादा किसान हमारे यूज़ करते हैं यूरिया, डीएपी और एमओपी, उनके बदले वो एक ऐसा रिवाइज्ड रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज़ करें जो कि खास करके यूरिया, डीएपी और एमओपी को ज़्यादा यूज़ ना करने के लिए उनको प्रोत्साहित किया जाए। तो ये स्कीम के बाद के कुछ समय ये देखा गया कि डीएपी और एमओपी का जो कंजम्पशन था वो तो घटा है, लेकिन ये स्कीम एक तरह से फेल हो गई क्योंकि इसमें यूरिया का प्रावधान नहीं रखा गया था। ठीक है, आगे देखते हैं, तो उसी से रिलेटेड ये आर्टिकल है, ठीक है। अभी हमने चर्चा की थी आगे कि जो अभी आने वाले थे एलन मस्क, लेकिन वो इंडिया ना आके चाइना चले गए। और क्यों ऐसा है कि वो इम्पोर्टेंट है टेस्ला के पॉइंट ऑफ व्यू से और इनके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स के हिसाब से, उसकी बात की गई है, ठीक है। उसको थोड़ा सा देखते हैं। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि चीन पहुंचना इनका कोई कोइंसिडेंस नहीं है, क्योंकि ये समझते हैं कि चाइना अभी ग्लोबल सप्लाई चेन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है और ख़ास करके जो ईवी है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें फैसिलिटीज़ हैं जो कि अभी इस टाइम पे इंडिया ऑफ़र नहीं कर सकता। पहली बात तो ये जो लिथियम आयन बैटरी के प्रोडक्शन है उसमें चाइना बहुत आगे निकला हुआ है और इसकी वजह से वहाँ पे जो दुनिया भर में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बिकते हैं उसके आधा के करीब वो चाइना ही उसके कवर करता है उसको। तो एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि कि प्रोडक्शन स्केल की बात करें तो चाइना बहुत ज़्यादा करता है और वो यूएस यूरोप को बहुत पीछे छोड़ चुका है और आज के डेट में टेस्ला के लिए बहुत बड़ा पुश बना हुआ है वो। और आपको ध्यान होगा 2018 में इन्होंने अपना सबसे बड़ा जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो शंघाई में बनाया था, ठीक है। और वहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ाने के भी बहुत सारे बात है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉनिक्स जो उसको रिक्वायर्ड होते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने में, उसका चाइना बहुत बड़ा प्रोडक्शन है और वहाँ पे जो स्किल्ड लेबर फोर्स है वो भी बहुत आसानी से उसको उपलब्ध हो जाते हैं। तो ये सब ऐसे फैक्टर हैं जो कि इनके फ्यूचर प्लान में टेस्ला के, एलन मस्क के वो ज़्यादा फिट बैठता है। अब थोड़ी बात इंडिया की करें तो इंडिया में अभी आपको ध्यान होगा कि हमने अभी इसकी पॉलिसी डिवाइस करी है, थोड़ा हम भी इसमें पुश अपनी तरफ से देना चाहते हैं, लेकिन ये कहा गया है कि अभी हमारा जो एफर्ट है उसमें अभी उस लेवल का नहीं है जो हम चाइना को टक्कर दे सकें या अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी इस फील्ड में बना सकें। आपको ध्यान होगा नीति आयोग के 2022 में एक रिपोर्ट में ये कहा गया था कि जो भारत में जो लिथियम आयन बैटरीज की जो डिमांड है ना, वो ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक्स और ख़ास करके लैपटॉप और मोबाइल फ़ोन्स के कैटेगरी में आती है। लेकिन और जो होना चाहिए खास करके इलेक्ट्रिक व्हीकल के फील्ड में, वो केवल बहुत छोटा हिस्सा है जो उसके इलेक्ट्रॉनिक्स या मोबाइल फ़ोन्स या लैपटॉप्स के हैं, उसका एक बहुत छोटा हिस्सा है, वो लिथियम आयन बैटरी के डिमांड का बहुत छोटा हिस्सा है जो कि खास करके इलेक्ट्रिक व्हीकल वाले सेगमेंट में रिक्वायर्ड होता है। तो इसमें यह कहा गया है कि हम अपना इस तरह से जो ग्रोइंग मार्केट है और इसके हिसाब से हम 2030 तक अपना डिमांड थर्टी थर्टीन परसेंट तक ग्लोबल बैटरी डिमांड को हम एक्वायर कर सकते हैं।
ठीक है, अब इसमें ये बात कही गई है कि इसमें अपॉर्चुनिटी क्या है इंडिया के लिए। तो ये कहा गया है कि अभी आप चाइना का आप देखोगे कि जो डोमिनेंस है इलेक्ट्रिक व्हीकल के सप्लाई चेन में, इनका एक्सपोर्ट अब पिछले कुछ दिनों से घट रहा है। वो घट रहा है इसीलिए क्योंकि आपको ध्यान होगा कि यूरोप में और यूएस में बहुत ज़्यादा इन पे रेगुलेशंस लगाए जा रहे हैं और ये चेक किया जा रहा है कि किसी तरह का अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस तो नहीं कर रहे। तो इनको लग रहा है कि इसमें थोड़ा बहुत पॉसिबिलिटीज़ इंडिया के लिए बन सकती है। ठीक है, चलिए हम आगे देखते हैं। अभी आपको ध्यान होगा पिछले कुछ दिनों से जो सुनवाई चल रही है सुप्रीम कोर्ट में थर्टी नाइन आर्टिकल थर्टी नाइन बी और सी को रिगार्डिंग, उसमें कुछ ना कुछ रोज़ नई बातें निकल कर आ रही है। अब सुनवाई के दौरान अचानक से जो हमारे सी जे आई हैं उन्होंने कहा कि आज के डेट में क्या आर्टिकल थर्टी वन सी एग्जिस्ट करता है, तो उसी के रिगार्डिंग थोड़ी बहुत जो बैकग्राउंड है उसको हम लोग इसमें देखते हैं। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। और पहले तो ये जानें कि थर्टी वन सी के बाद बारे में क्या बात की गई है। तो थर्टी वन सी जो हमारे संविधान में जो उल्लेख किया गया है उसका पर्पस ये रखा गया कि वो ऐसे भी ऐसे जो लॉज बनाए गए हैं जो कि थर्टी नाइन बी और थर्टी नाइन सी को के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयार हैं, उनको ये प्रोटेक्ट करे। और थर्टी नाइन बी की बात करें तो जो उसमें ये कहा गया है कि जो भौतिक संसाधन है उसको, उसका जो स्वामित्व और जो नियंत्रण हो उसको इस तरह से वितरित किया जाए कि जो जन सामान्य के लिए भलाई के पर्पस से हो। और थर्टी नाइन सी की बात करें तो इसमें ये कहा गया है कि जो वेल्थ का जो कंसंट्रेशन है वो किसी पार्टिकुलर जगह पे एक तरह से केंद्रित ना हो जाए, यानी कि राज्य का जो धन है वो कुछ हाथों में केंद्रित न होने के बजाय वो उसका समान वितरण हो। तो थर्टी नाइन बी और थर्टी नाइन सी के लिए जो लॉ को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो लॉ बनाए जाएंगे उसको प्रोटेक्शन देगा थर्टी वन सी। ठीक है, और आर्टिकल थर्टी नाइन जो है वो हमारे डीपीएसपी का पार्ट है। ठीक है, और आर्टिकल थर्टी वन सी में ये भी प्रावधान रखे गए थे कि आर्टिकल थर्टी नाइन बी और सी को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो भी काम किया जा रहा है उसको कभी भी आर्टिकल फोर्टीन और नाइनटीन के आड़े आने की वजह से उसको नहीं हटाया जाएगा। तो अब हम पड़ताल करेंगे आखिर क्यों आज भी ये थर्टी वन सी आर्टिकल सवालों के घेरे में बना हुआ है। ठीक है, तो अब पहले तो ये देखें कि आर्टिकल थर्टी वन सी को कब इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आपको ध्यान होगा तो इसको इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस किया गया था ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो था, जो कि बैंक राष्ट्रीयकरण के मामले में हुआ था, और वो केस था Rustom Cowasjee Cooper versus यूनियन ऑफ इंडिया 1970, और उसमें इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। और जिसमें बात हुई थी, सुप्रीम कोर्ट ने बैंकिंग कंपनी अधिनियम 1969 को लागू कर दिया था और जो यूनियन गवर्नमेंट जो 14 बैंकों का जो कंट्रोल अपने हाथों में लेना चाहती थी उसको रोक दिया था। ठीक है, उसमें फिर 11 जजों की बेंच ने 31(2 के बारे में बताते हुए कहा कि जो अधिनियम है उसको रद्द कर दिया गया है और जिसमें ये कहा गया था कि सरकार किसी भी कानून के तहत सार्वजनिक उद्देश्यों के लिए किसी भी संपत्ति का अधिग्रहण नहीं कर सकती जब तक कि उस कानून में जो संपत्ति जो सरकार अधिग्रहित करने वाली है उसके लिए मुआवजा जो कॉम्पेंसेशन है उसको अच्छे तरीके से नहीं तय कर लेती है या उसको निर्देश उसके लिए जारी नहीं कर देती है। ठीक है, अब सरकार को लगा कि इसमें भी कोर्ट आ रही है कि मुआवजे को कैसे देना है, कैसे उसको डिक्लेयर करना है। तब सरकार ने फिर यही 25वां वो संशोधन लेकर आई संविधान का, और उसमें ये कहा गया कि आर्टिकल 39 बी और 39 सी के जो बताए गए हैं डीपीएसपी के जो के जो प्रावधान सरकार के द्वारा बताए गए हैं उसको लागू करने के लिए बनाया गया कोई भी कानून इस आधार पर नल एंड वाइड नहीं होगा कि यह असंगत है या फिर यह आर्टिकल 14, 19 और 31 को किसी भी तरह से कमज़ोर करता है या वीक करता है। ठीक है, और उसमें आगे एक बात जोड़ दी गई जो कि इससे फिर ये चला गया कोर्ट के नज़र में, और वो जोड़ दिया गया कि किसी भी अदालत में इस आधार पर प्रश्न नहीं उठाया जाएगा कि इस ये ये ऐसे किसी भी नीति को ये प्रभावी नहीं बनाता है। तो अब फिर से ये बात चली गई कोर्ट के नज़र में, और जो ये पावर गेम का जो चेस बोर्ड था उसमें अब सरकार ने अपनी तरफ से एक मूव किया, अब उसके अगेंस्ट फिर सुप्रीम कोर्ट जो है उसने मूव किया। उसने ये कहा कि जो ये ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट है, खास करके इसका जो पॉइंट जिसमें ये जोड़ा गया था इसको किसी भी अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती, उसको उन्होंने खारिज किया केशवानंद भारती केस में। ठीक है, और वहीं से जो हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन है वहीं से शेप लेता है, और जिसमें ये कहा गया था कि संविधान में एक बुनियादी संरचना है जो बेसिक स्ट्रक्चर है और उसको आप किसी भी तरह से छेड़ा नहीं जा सकता और संविधान संशोधन करके भी आप उसको नहीं छेड़ सकते। ठीक है, और इसी में जो न्यायपालिका है उन्होंने जो थर्टी वन सी के जो लास्ट पोर्शन था जिसमें ये कहा गया था कि उसको अदालत में नहीं देखा जा सकता, एग्जामिन नहीं किया जा सकता, उस वाले पॉइंट को उन्होंने हटा दिया। ठीक है, तो केशवानंद भारती की केस के बाद अब ये एक नई बात आ गई कि आर्टी वन, आर्टिकल थर्टी वन सी के द्वारा जो भी सुरक्षित है उनको भी अब बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन के हिसाब से उसको स्क्रूटनी उसकी की जा सकती है। ठीक है, अब वहाँ सरकार ने देखा कि न्यायपालिका का अधिकार क्षेत्र बढ़ गया है, तो सरकार फिर उसके काउंटर में 96 में लेकर आई बयालीसवां संविधान संशोधन, और जिसमें उन्होंने आर्टिकल 31 सी के कवर में जो पार्ट फोर है, जिसमें कि आपका आर्टिकल आते हैं 36 टू 51, जो कि हमारे डी पी एस पीज़ के आर्टिकल्स हैं, उनको अब प्रोटेक्ट कर दिया उसके पूरे एम्बिट को। यानी कि अब जो थर्टी वन सी के तहत जो प्रोटेक्शन मिल रही थी उसमें अब संविधान के भाग चार के निर्धारित किसी भी सिद्धांत को अब उसके अंदर डाल दिया गया। यानी कि हर एक जो नीति निर्देशक सिद्धांत है अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन के बीच में, उनको आर्टिकल 14 और आर्टिकल 19 के खिलाफ जो चुनौती मिल रही है उससे आप उसको सुरक्षित किया जा सकेगा। अब फिर न्यायपालिका ने अपना एक मूव किया, उसमें उन्होंने 1980 में जब मिनर्वा मिल्स वाले केस में जब वो जजमेंट दे रहे थे तो उसमें उन्होंने ये कहा कि जो बयालीसवां संविधान संशोधन था उसका क्लाउज चार और पाँच उनको एक तरह से निरस्त कर दिया, और उसमें ये कहा गया कि पार्लियामेंट के पास जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की जो पावर है वो अपने आप में अनलिमिटेड और एब्सोल्यूट नहीं है, उसके भी बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है और उस पर भी रेस्ट्रिक्शंस है। ठीक है, तो एक तरफ आप देख रहे हैं कि न्यायपालिका अपना मूव कर रही है, एक तरफ सरकार उसके काउंटर में मूव कर रही है, तो ये जो पावर गेम था वो चल रहा था। अब उससे क्या हुआ, ये जो मिनर्वा मिल्स वाला जो जजमेंट आया उसके बाद अब एक तरह से पहेली तैयार हो गई और उसके हिसाब से ये कहा गया कि जो ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के जो कुछ प्रोविजंस को उन्होंने निरस्त कर दिया, तो अब, अब जो ये बात खड़ी हो गई है कि इस फैसले के बाद थर्टी वन सी को पूरी तरीके से हटा दिया गया या केवल उस हिस्से को हटा दिया गया जो 1976 में जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ था उसके बारे में, उसके जो प्रोविजंस उसमें डाले गए थे उसको हटाया गया। ठीक है, तो ये एक तरह की पहेली बनी हुई है। अब उसी को सुलझाने के लिए सुप्रीम कोर्ट बैठी है। अब उन्होंने अपना फैसला सुरक्षित रखा है और जब वो फाइनल जजमेंट देगी तो उसमें इस पर पूरी तरीके से प्रकाश डाला जाएगा और ये बातें बहुत सारी इसमें क्लियर होंगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
हाँ, ये अभी बहुत चर्चा में रहे हैं जो हमारे रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर हैं, और ये हैं डी सुब्बा राव। और ये चर्चा में इसीलिए हैं कि उन्होंने अभी एक किताब लिखी है और जिसका नाम है जस्ट अ मर्सिनरी, ठीक है, notes from my life and career, ठीक है। और इसमें इन्होंने फिस्कल फेडरेशन, फिस्कल फेडरलिज्म यानी कि जो राजकोषीय संघवाद है उस पर इन्होंने बातें रखी हैं, ठीक है। और इसमें उन्होंने ये कहा है कि जो टैक्सेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमेशा से एक डिबेटेबल इशू रहा है और आगे अभी आगे के समय में ये और ज़्यादा डिबेटेबल होगा, क्योंकि ये वित्त आयोग जो इसको देख रेख करती है उसके सीमा से परे ये एक, एक पॉलिटिकल इशू है। और इसके लिए जो इसको हैंडल करने के लिए खास करके स्टेट की तरफ से और यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा मैच्योर हैंडलिंग की आवश्यकता होगी, ठीक है। अब आप देखेंगे कि जो केंद्र को जो टैक्स कलेक्शन होता है उसमें जो स्टेट जो योगदान देते हैं उसके बदले उसी को कलेक्ट करती है और सरकार, केंद्र सरकार जो फंड जारी करती है स्टेट को वही उसी का हिस्सा होता है। कि यानी कि जो केंद्र के करों में योगदान करने वाले जो राज्य हैं, खास करके जो तमिलनाडु और महाराष्ट्र, वो जो समृद्ध राज्य हैं वो एक रुपया अगर कंट्रीब्यूट करते हैं तो बदले में उनको जो केंद्र सरकार की तरफ से फंड मिलता है वो बहुत कम मिलता है, ठीक। लेकिन अगर बिहार और झारखंड की बात करेंगे तो वहाँ पे उनको एक रुपया का अगर वो योगदान देते हैं तो उसके बदले उनको तमिलनाडु और महाराष्ट्र जैसे समृद्ध राज्यों के मुकाबले ज़्यादा पैसा मिलता है। यानी कि जो समृद्ध राज्य हैं और जो गरीब राज्य हैं उनमें जो सर, केंद्र सरकार की तरफ से जो उनको फंड दिया जा, जाता है उसमें बहुत ज़्यादा एक तरह से असमानता है, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो अमीर राज्य हैं वो गरीब राज्यों की एक तरह से क्रॉस सब्सिडी देते हैं, ठीक है। तो ये बात इन्होंने रखी है और उन्होंने ये कहा है कि ये ज़रूरी भी है क्योंकि जो आगे बढ़ गए हैं और जो पीछे रह रहे हैं अपने डेवलपमेंट और प्रोस्पेरिटी में, तो उनको उनका हाथ थामना पड़ेगा। तो ये इस तरह से जो क्रॉस सब्सिडी देने की बात है और ये एक ऐसा प्रोविज़न है जो चलन में है, ठीक है। और उसमें ये कहा उन्होंने, सुब्बाराव ने कहा है कि बहुत सारे ऐसे आंकड़े हैं कि जो साउथ वाले राज्य हैं वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे, जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट है, जो सोसाइटी के जो डेवलपमेंट के जो इंडेक्सेस हैं और रूल ऑफ लॉ, इसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की की है।
और इसके इस इन सारे पैरामीटर्स पे जो बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं, जैसे अभी बिहार और झारखंड का हमने नाम लिया, वो बहुत इसमें पीछे रह गए हैं। तो इसकी वजह से जो डेवलपमेंट और जो प्रोस्पेरिटी है वो साउथ वाले स्टेट में और ख़ास करके जो आपको इधर उत्तरी राज्य हैं जो उनमें ये खाई बहुत बड़ी है। तो अब ये इन्होंने ये ध्यान दिलाया है कि जो अब हम परिसीमन करने वाले हैं 2026 में, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद साउथ स्टेट्स के लिए चीज़ें और चुनौतीपूर्ण हो जाएंगी। तो कैसे होंगी ये, तो उन्होंने कहा है कि पिछले कुछ डिकेड्स में जो दक्षिणी राज्य हैं उन्होंने अपने यहाँ पॉपुलेशन को पूरे तरीके से कंट्रोल किया है और उसमें जो उत्तर उत्तरी राज्य हैं उन्होंने उस पर उतना काम नहीं किया है। तो इसके वजह से जब अगर वहाँ पे जो परिसीमन होगा और उसके बाद उनको क्या होगा कि सीट्स घटेंगी, साउथ के स्टेट्स की सीटें घटेंगी और उनके लिए अब डबल हो जाएगा परेशानी का मामला। पहले तो वो क्रॉस सब्सिडी देते थे और अब वो क्रॉस सब्सिडी के साथ साथ वो अपनी जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें भी उनकी कमी आ जाएगी। तो एक तरह से आप देखें कि पहले आर्थिक नुकसान उठाते थे और अब वो राजनीतिक नुकसान भी उठाएंगे। ठीक है, तो ये बात इन्होंने रखी है अपने बुक में। ये एक इमेज है, यह है। तो चुनावी सीजन है तो अभी कहा गया था, सैम पित्रोदा की तरफ से कहा गया था, जो प्रॉपर्टी टैक्स है, हेरिटेज टैक्स है, उन सब की बातें की गई थी और वो काफ़ी बड़ा चुनावी मुद्दा बन गया। तो इसमें ये कहा गया है कि अमीरों से संपत्ति लेके उसे गरीबों में बांट दिया जाए और इस तरह की बातें काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है। तो आपको इसमें बताया गया है कि जो संपत्ति और विरासत जो पे जो कर लगाने की बात है वो बीच-बीच में डिबेट में आती रहती है। ठीक है, और भारत में ये कहा गया है कि उन्नीस सौ तिरपन से लेकर उन्नीस सौ पचासी तक संपदा शुल्क लगता था और इसमें जो रेट्स होती हैं वो 85% होती हैं, लेकिन जब उसको इम्प्लीमेंट किया जाता था जो एक्चुअल जो अमाउंट होता था वो बहुत कम जनरेट होती थी और राहुल सॉरी राजीव गांधी के रीजन में इसको ख़त्म कर दिया गया था। ठीक है, तो अगर संपत्ति कर की बात करें तो इसकी शुरुआत भारत में इसकी 1957 में हुई थी और 2012-13 के दौरान इसमें 800 करोड़ रुपए का राजस्व जुटाया गया था और इसको 2015 में समाप्त कर दिया गया। इसमें ये कहा, इस आर्टिकल के थ्रू ये कहा जा रहा है कि ये सब जो प्रोसेस है, ये सब कलेक्शन की, वो काफ़ी ज़्यादा लेंदी है।
ठीक है, तो होना ऐसा चाहिए कि एक बढ़िया टैक्स स्ट्रक्चर होना चाहिए और उसमें नई चीज़ें, ये इस तरह की चीज़ों के बजाय एक ऐसा सिस्टम बने जिसमें जो हमारी जो प्रायोरिटी है वो संपदा कर या विरासत की चुनौती से जूझने के बजाय कर नीति और कर प्रशासन के क्षेत्र में बेहतर काम करने की होनी चाहिए। ठीक है, तो इकोनॉमिस्ट का जो पर्पस है वो ये होता है कि वो जो देखे कि जो काम हो रहा है, है ना, वो थ्योरेटिकली और प्रैक्टिकली दोनों तरह से सस्टेन कर सके, वो ऐसे फॉर्मूले की बात करते हैं। तो इसमें कहा जा रहा है कि अगर इस तरह से ज़्यादा टैक्सेशन होने लगेगा तो लोग, मतलब अगर विरासत और संपदा कर से दंडित किया जाए तो लोग संपत्ति बनाने के लिए फिर उस तरह से काम नहीं करेंगे और अगर एफर्ट्स में कमी हो जाएगी तो ये देश के लिए एक तरह से नुकसान हो जाएगा। ठीक है, और दूसरा अगर इसका पहलू देखें वो ये है कि लोग अब अंतिम समय में जो वसीयत बनाते हैं उसके बदले अपने जिंदा रहते ही अपना वसीयत बनाएंगे और उसको अपने जो लोग उनको वो चुनेंगे उनको वो ट्रांसफ़र कर कर आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, और इसके जो तीसरा पहलू है वो ये ऐसा देखा जा सकता है कि जो अपना कारोबार वो जमा रहे हैं वो यहाँ से हटा कर कहीं अलग, जैसे कि दुबई, श्रीलंका, केमन आइलैंड, इन सब जगहों पे ट्रांसफ़र कर लें, तो इससे भी एक तरह से देश को नुकसान ही है। और ये कहा जा रहा है कि भारत में चूँकि जो व्यवस्था है वो ओपन नहीं है, वो कॉम्प्लिकेटेड है, इसकी वजह से यहाँ पे ऐसी चीज़ों के लिए ज़्यादा जगह नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक ही आर्टिकल आया है नवभारत टाइम्स में, जिसे लिखा है हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। उन्होंने अभी देश और दुनिया के सामने जो बहुत सारी चुनौतियां हैं, जैसे कि कोविड के बाद जो बहुत ज़्यादा इकोनॉमी पे नुकसान हुआ है, उसके बाद यूक्रेन में जो अभी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, फिर इधर मिडिल ईस्ट में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, ईरान इसराइल अलग एग्रेशन दिखा रहे हैं। भारत की बात की उन्होंने कि जो एल एल ए सी पे है उस पर भी चुनाव चुनौतीपूर्ण स्थिति बनी हुई है। उसका म्यांमार, हमारे पड़ोसी म्यांमार में सिचुएशन कैसा हो रहा है, म्यांमार सॉरी म्यांमार के बाद मालदीव्स के साथ भी हमारे रिलेशन अभी थोड़ा टफ फेज से गुजर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों के बीच में इन्होंने इंडिया के जो संभावनाएं हैं उसके बारे में भी बात की है और जो प्रोग्रेस हो रहा है उसके बारे में भी बात की है। ठीक है, और उसके सॉल्यूशन की तरफ इन्होंने ये बताया है कि जो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था और साथ साथ वैश्विक अर्थव्यवस्था दोनों को जोखिम से मुक्त बनाने की तरफ हमें ध्यान देना होगा। तो हम अपने जो हमारी जो इकोनॉमी है उसको हम उसमें मेक इन इंडिया के मोटो को लेकर आगे बढ़ सकते हैं और उससे फिर हम अपने यहाँ जो सप्लाई चेन है उसको अच्छे से बिल्ड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये एक अभी पब्लिश हुआ था मैप चाइना का, जो उन्होंने बनाया है चांद का, और इसके बारे में कहा जा रहा है कि चंद्रमा का सबसे जो डिटेल एटलस है जिसके बाद ये चाइना ने बना लिया है, और जिसमें चांद के जो सरफेस पे जितनी सारी चीज़ें आप ध्यान से देखें तो उसको बहुत बारीकी से इसको दिखाया गया है। और जो जितने भी इम्पैक्ट क्रेटर्स हैं, जो ये गड्ढे जैसे दिख रहे हैं, वो जो उल्का पिंड वगैरह से टकराने से जो तैयार होते हैं, वो सारी चीज़ों को बहुत बारीकी से दिखाया गया है। और ऐसा ये पहला है, मतलब दुनिया में इस तरह से इतना डिटेल्ड एनालिसिस चांद के सरफेस का या उसके मैप बनाने का ये पहली बार हुआ है। ठीक है, और आपको इसके पीछे की मेहनत जानकर और ज़्यादा हैरानी होगी। आप ये जानिए कि 2012 से चाइना के साइंटिस्ट इसको बनाने में लगे हुए थे। ठीक है, और जो चांगाई वन और चांगाई टू था, जो इनका स्पेस मिशन था, उसकी वजह से उनको बहुत सारी डिटेल्ड इमेजेस मिली। और इसके अलावा जो उनके ऑर्बिटर हैं वो लगातार चांद की फ़ोटो लेते रहते हैं। और 2013 और 2019 में चांगाई थ्री और फोर भी भेजा गया था, और उन सब के थ्रू इतनी सारी इमेजेज इनके पास कलेक्ट हो गई और उनको उन्होंने इम्प्लीमेंट करके इस तरह से एक खूबसूरत सा चांद का नक्शा बना दिया जो अपने आप में एकदम अनूठा है। और आज तक इस तरह से चंद्रमा का डिटेल्ड नक्शा कभी तैयार नहीं हुआ है। ठीक है, और इससे रिलेटेड एक न्यूज़ है कि हमारे इसरो ने कुछ और अलग अलग इंस्टीट्यूशंस जैसे कि आईआईटी कानपुर हो गए, साउथ कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी या फिर आईआईटी आईएसएम धनबाद के रिसर्चर्स के साथ मिलकर एक स्टडी कंडक्ट करी है, और जिसमें ये कहा गया है कि चंद्रमा का जो सरफेस है उसके नीचे बहुत बड़ा बर्फ का भंडार मिला है। ठीक है, और जो कि ह्यूमन प्रेजेंस के लिए, पॉसिबिलिटीज़ के लिए एक अपने आप में एक बहुत बड़ी डिस्कवरी है। और उसमें ये भी बताया गया है कि जो लूनार जो साउथ पोल है उस पे जो बर्फ़ की मात्रा है वो उसके नॉर्थ पोल से, सॉरी जो उल्टा हो गया, सॉरी जो नॉर्थ वाले पोल पे जो बर्फ़ की मात्रा है वो साउथ वाले पोल पे बर्फ़ की मात्रा से कहीं ज़्यादा है। और उसमें उन्होंने ये एक अनुमान लगाया है कि जो ये बर्फ़ बना है वो किसी भी तरह के ज्वालामुखी के निकलने वाले गैस से बना होगा। ठीक है, और इसी के लिए जो नासा का जो यान है लूनर रिकॉग्निजेंस ऑर्बिटर, और इस पे बहुत सारे अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट होंगे और जिसके थ्रू इसकी और डिटेल्ड स्टडी की जाएगी। ठीक है, चलिए जाते जाते आपको इस तस्वीर के साथ छोड़े जा रहे हैं। अभी बहुत चुनाव है, इसमें सेकुलरिज्म वगैरह पे बहुत ज़्यादा डिबेट हो रहा है, उसके बैकग्राउंड में इसका आप मज़ा लीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।